कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ त्रिशला और आप देख रहे हैं Prime TV. स्वागत है आपका चार बजे की चार बड़ी खबरों में। भारत ने आज कोविड टीकाकरण अभियान के एक साल पूरे कर लिए हैं। अब तक कुल एक सौ छप्पन करोड़ से अधिक वैक्सीन की खुराक दी गई है। इस दौरान महिलाओं को छिहत्तर करोड़ अधिक वैक्सीन की खुराक दी गई है। ग्रामीण क्षेत्रों में कोविड टीकाकरण केंद्रों में निन्यानवे करोड़ से अधिक खुराक दी गई है। इसके अलावा ट्रांसजेंडर आबादी को तीन लाख उनसठ हजार से अधिक टीके की खुराक पिलाई गई है। इसको लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा, आज हमारे टीकाकरण अभियान को एक साल पूरे हो चुके हैं। मैं टीकाकरण अभियान से जुड़े प्रत्येक व्यक्ति को सलाम करता हूं। हमारे टीकाकरण अभियान को एक साल पूरे हो चुके हैं। मैं टीकाकरण अभियान से जुड़े प्रत्येक व्यक्ति को सलाम करता हूं। वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रविवार को कोविड तैयारियों का केजीएमयू में निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि लोग कोरोना से भागे और घबराए नहीं, बल्कि उसका डट कर सामना करें। समय पर पहली वैक्सीन की पहली, दूसरी व बूस्टर डोज लें, कोविड प्रोटोकॉल का पालन करें। जिस तरह से हमने दूसरी वेव का सामना किया है, वैसे ही तीसरी लहर का भी मजबूती से मुकाबला करेंगे।
प्रदेश में जो अद्यतन स्थिति है वह एक लाख से अधिक, प्रदेश के अंदर एक लाख तीन हजार एक्टिव केसेज हैं, जिसमें से एक लाख एक हजार से अधिक होम आइसोलेशन में है। यानी आप देखेंगे कि पूरे प्रदेश के अंदर एक परसेंट से कम लोग हॉस्पिटल में हैं और यही स्थिति लखनऊ की भी है। लखनऊ में कुल 2300 पॉजिटिव केस आज आए हैं, जिसमें 16,300 एक्टिव केस हैं। और अगर हम होम आइसोलेशन का देखेंगे तो 16,200 मामले अपने घर में ही उपचार करा रहे हैं। कुल 128 मामले ऐसे हैं जो हॉस्पिटल में हैं। एक परसेंट से कम, एक प्रतिशत से कम लोग ऐसे हैं जो हॉस्पिटल में गए हैं। हॉस्पिटल में भी वही लोग गए हैं जो पहले से किसी बीमारी से ग्रसित रहे हैं।
वह इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे संवाददाता गौरव श्रीवास्तव हमारे साथ जुड़ रहे हैं। गौरव, देश ने दो बार कोरोना महामारी को झेला है, ऐसे में तीसरी बार भी ओमिक्रॉन का कहर आ रहा है, क्या वैक्सीनेशन की रफ्तार को बढ़ाया जाएगा?
देखिए तसला मैं आपको बता दूँ, जब पहली लहर आई थी तो अल्फा वेरिएंट था और उस समय तक केवल और केवल कुछ एक मामले ऐसे थे जो कि मोर्टेलिटी रेट तक गए थे। बाकी पहली लहर में ऐसा कुछ बड़ा हुआ नहीं था, हालाँकि लॉकडाउन जरूर लगाया गया था, पर उसके बावजूद उतनी ज़्यादा संक्रामक लहर नहीं थी, उतनी ज़्यादा महामारी नहीं थी। पर जब से डेल्टा वेरिएंट आया था दूसरी लहर में, उससे कई बड़ी संख्या में मौतें हुई थी। वो बड़ा खतरनाक वेरिएंट था और जो कि डेल्टा वेरिएंट के नाम से जाना जाता है, उसने पूरे दुनिया में तबाही मचाई थी और भारत भी इससे पीछे नहीं रह पाता। बड़ी संख्या में भारत में भी लोगों की जान इससे गई थी। और उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में भी बड़ी संख्या में लोगों की जान गई थी। जैसा कि नज़ारा सबको पता भी है, तो हर जगह हॉस्पिटल फुल थे, चल रहे थे और सरकार लगातार प्रयास कर रही थी। अगर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की बात करें तो योगी आदित्यनाथ लगातार टीम इलेवन, उसके बाद टीम नाइन उन्होंने बनाई थी और लगातार कोरोना को लेकर अपनी रणनीति बना रहे थे और कुछ हद तक उन्होंने दूसरी लहर पर काबू भी पाया था और बेहतर उपचार के जो साधन थे उन्होंने जुटाए थे। और वहीं अगर हम इस ओमिक्रॉन की बात करें तो इसके केस लगातार बढ़ रहे हैं। हालाँकि मोर्टेलिटी रेट जो मृत्यु दर है उतनी नहीं है, इसलिए अभी तक कोई खास इसका प्रभाव नहीं देखने मिला है। हालाँकि लगातार मामले जरूर आए हैं। अगर लखनऊ की बात करें तो आज भी लगभग लगभग तेईस सौ मामले आए हैं। तो अभी तक संक्रमण फैल तो रहा है पर मोर्टेलिटी रेट नहीं है और जितने भी लोग इससे ग्रसित हुए हैं, संक्रमित हुए हैं, वो अभी अभी होम आइसोलेशन में इलाज करा रहे हैं और बेहतर अनुभव कर रहे हैं।
गौरव, केजीएमयू का केजीएमयू का मुख्यमंत्री ने खुद दौरा किया, ऐसे में उन्होंने क्या दिशा निर्देश दिए हैं डॉक्टरों को?
तो मुख्यमंत्री पहले भी दूसरी लहर में भी पूरे सक्रिय रहे थे और लगातार वो अपने टीम नाइन के साथ बैठक कर रहे थे और तमाम रणनीति उन्होंने बनाई थी दूसरी लहर में भी। और इस तीसरी लहर में भी जब ओमिक्रॉन के मामले लगातार बढ़ रहे हैं तो मुख्यमंत्री स्वयं आगे बढ़कर सारी व्यवस्था को जायजा ले रहे हैं और लगातार चूंकि लखनऊ में है और प्रधानमंत्री लगातार वैक्सीनेशन को लेकर एक प्रकार से लोगों को जागरूक भी कर रहे हैं, तो उसको देखते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी लगातार अलग अलग माध्यम से अस्पतालों को दौरा भी कर रहे हैं, वहाँ पर दिशा निर्देश भी दे रहे हैं। और उनका कहना है, साफ तौर पर कहना है कि एक परसेंट से भी कम आबादी है जो हॉस्पिटल में जा रही है, बाकी सारे लोग अपने घर पे इलाज ले रहे हैं। और जिस तरह से वैक्सीनेशन अभियान चल रहा है तो ये भी बहुत उपलब्धि वाली बात है।
क्या कुछ तरह के इंतजामात अभी केजीएमयू में देखने को आ रहे हैं गौरव?
देखिए, एक केजीयू में अलग से आइसोलेशन बेड बनाया गया है, आईसीयू बेड भी है, इसके अलावा जो कोविड वार्ड वो अलग से बनाया गया है और साथ ही साथ तीमारदारों को रहने की व्यवस्था भी की गई है। और वहीं ऑक्सीजन की जो व्यवस्था है, केजीएमयू में जो ऑक्सीजन की व्यवस्था है उसको भी दुरुस्त किया गया है, क्योंकि अगर जब कोविड का मामले बढ़ते हैं और जब आदमी कोविड से ज़्यादा संक्रमित हो जाता है तो उसको ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। हालांकि अभी तक ऐसे केसेज नहीं मिल रहे हैं और जिसके साथ जो केस मिल भी रहा है, जो भर्ती भी है, तो कई प्रकार के मल्टीपल बीमारियों से ग्रसित है, इसलिए उनको अस्पताल में भर्ती करने की जरूरत पड़ी है। बाकी जो भी संक्रमित हो रहे हैं ओमिक्रॉन से, वो अपने घर पे ही इलाज ले रहे हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद गौरव आपका।
यूपी चुनाव से पहले आम आदमी आदमी पार्टी ने कमर कस ली है। इस बार के चुनाव में उभरती आम आदमी पार्टी ने आज पहली अपनी सूची जारी कर दी है। पहली सूची में 150 प्रत्याशियों का नाम शामिल है। आज आप कार्यकाल कार्यालय में प्रेस वार्ता कर आप सांसद और यूपी प्रभारी संजय सिंह ने सभी प्रत्याशियों की लिस्ट को जारी किया है। इसी के साथ संजय सिंह ने बताया कि इस बार आप सभी 403 सीटों पर चुनाव लड़ने वाली है। वहीं इन चुनावों में जनता के पसंदीदा प्रतिनिधियों को मौका दिया जाएगा। वहीं इस खबर पर और अधिक जानकारी के लिए हमारे संवाददाता गौरव श्रीवास्तव हमारे साथ जुड़ रहे हैं। गौरव, आम आदमी पार्टी जिस तरह से लगातार यूपी में सक्रिय रहा है, जिस तरह से संजय सिंह ने योगी आदित्यनाथ पे निशाना साधा है, इस इसी बीच आपने एक पचास सीटों पर अपने जो लिस्ट जारी करी है, कौन-कौन से प्रमुख चेहरे हैं इसमें?
देखिए, मैं बता दूँ, 2012 में करिश्मे की तरह उपजी आम आदमी पार्टी दिल्ली में भी तीसरी बार मुख्यमंत्री के रूप में अरविंद केजरीवाल को बिठाई। उसके बाद लगातार आम आदमी पार्टी देश के विभिन्न राज्यों में अपने संगठन को मजबूत कर रही है। अगर अगर देश के सबसे बड़े आबादी वाले राज्य, सबसे बड़े विधानसभा सीटों वाले राज्य उत्तर प्रदेश की बात करें तो आम आदमी पार्टी लगभग लगभग यहाँ पर 2014 से सक्रिय है और लगातार अपने संगठन को मजबूत करने का प्रयास कर रही है। इसी कड़ी में पहले भी देखा गया था, पिछले दो हज़ार सत्रह चुनाव में भी आम आदमी पार्टी कई सीटों पर लड़ी थी, हालाँकि उनको कहीं पर उपलब्धि जीत हासिल नहीं हुई थी। पर जिस तरह से उन्होंने हाल में घोषणा की थी कि हम 403 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, इसको देखते हुए आम आदमी पार्टी के जो राज्यसभा सांसद संजय सिंह यूपी प्रभारी है, उन्होंने आज डेढ़ सौ लोगों की सूची जारी की, कई बड़े नाम भी इसमें शामिल हैं। इसके अलावा उन्होंने हालाँकि ये सुनने में आ रहा था कि समाजवादी पार्टी उनका गठबंधन हो सकता है, पर शायद सीटों पर समाजवादी पार्टी के प्रमुख से उनकी बात नहीं बनी और बाद में आम आदमी पार्टी ने कह दिया कि हम 403 पूरी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, जिसके चलते उन्होंने आज 150 सीटों पर अपने प्रत्याशी की लिस्ट जारी की है और साथ ही कहा है कि हम सारी सीटों पर लड़ेंगे और आम आदमी पार्टी एक बेहतर विकल्प रूप उत्तर प्रदेश में सामने आएगी।
जिस तरह से संजय सिंह पंडितों के हक को लेकर लगातार हमलावर रहे हैं, चाहे खुशी दुबे केस हो, चाहे वो बांदा में पंडित परिवार को इंसाफ दिलाने की बात हो, तो क्या कोई पंडित चेहरा प्रमुख सामने आया है?
देखिए, शुरू से हम देख रहे हैं जब से योगी सरकार आई है तब से लगातार विपक्ष इस बात पर लेकर हमलावर है कि यहाँ पर केवल क्षत्रिय के प्रभाव हो रहा है, जो पंडित है, जो ब्राह्मण जाति है जिसका खासा प्रभाव है, 10 से 12 परसेंट उत्तर प्रदेश में है और उनका खासा उनके ऊपर दबाव डाला जा रहा है, उनके एनकाउंटर किए जा रहे हैं और एक प्रकार से उनका कहना है कि शोषण किया जा रहा है। और आम आदमी पार्टी विपक्ष में शामिल है, वो भी इससे पीछे नहीं हो, लगातार आम आदमी पार्टी के सांसद हैं वो लगातार ये दिखा रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ के शासनकाल में केवल और केवल ब्राह्मणों का शोषण हुआ है और लगातार ब्राह्मणों के शोषण के जो चेहरे रहे, खुशी दुबे की बात करें या विकास दुबे की बात करें या तमाम ऐसे लोग हैं जो ब्राह्मण होते हुए और उन पर योगी आदित्यनाथ लगातार कार्रवाई कर रहे हैं, जिसके चलते उनका कहना है कि इस सरकार में ब्राह्मण शोषण हुआ है और हम ब्राह्मणों को ही हम यहाँ सहयोग देंगे और ब्राह्मणों के एक रहनुमा के रूप में हम आम आदमी पार्टी के रूप में शामिल होंगे।
आपकी सूची से कुछ ऐसा अभी तक सामने निकल के आया गौरव कि इस बार आम आदमी पार्टी भी दलितों को प्रमुखता देने के मूड में है?
देखिए, हमारी पार्टी का कहना है कि हम सब समाज को लेकर चलेंगे, हम किसी वर्ग विशेष को लेकर नहीं चलेंगे, चाहे दलित समाज हो, चाहे वंचित समाज हो, चाहे ब्राह्मण समाज हो, चाहे क्षत्रिय हो और चाहे अल्पसंख्यक हो। उनका कहना है कि जो भी उस क्षेत्र के पसंदीदा चेहरे होंगे, जो उस क्षेत्र में जिन्होंने काम किया होगा, हम उस काम को तरजीह देंगे और उसी हिसाब से प्रत्याशी तय करेंगे।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद गौरव। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव नजदीक आते ही अब दल बदल का सिलसिला जारी है, जहां एक और बीजेपी से छिटक कर नेता सपा के पाले में जा रहे हैं, वहीं बीजेपी में भी ज्वाइनिंग जारी है। आज असीम अरुण बीजेपी के पाले में जा चुके हैं। वहीं कयास लगाया जा रहा है कि मुलायम सिंह की बहू अपर्णा भी बीजेपी का दामन थाम सकती हैं। वहीं दूसरी तरफ सपा की बात करें तो आज समाजवादी पार्टी कार्यालय में प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया, जिसके द्वारा दारा सिंह को सपा की ज्वाइनिंग कराई गई। तो जिस तरह से आज असीम अरुण ने भाजपा ज्वाइन किया है, एक अधिकारी अपनी कुर्सी को छोड़कर भाजपा में ज्वाइन किया, अब देखने को यह बचा है कि क्या कुछ नया सामने आएगा, क्या फर्क पड़ेगा असीम अरुण के पार्टी में आने से। जिस तरह से एक दारा सिंह को भी एक मजबूत नेता के रूप में देखा जा रहा है, उस तो इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे संवाददाता नितिन कुमार हमारे साथ जुड़ेंगे। नितिन, असीम अरुण के समा नितिन, आपको आवाज आ रही है मेरी? नितिन,
हाँ, आ रही है जी, मुझे आपकी आवाज़ मिल रही है।
नितिन, अस, नितिन, असीम अरुण के भाजपा ज्वाइन करने से क्या भाजपा और मजबूत होएगी?
देखिए, चुनाव है और चुनाव के दौरान जो दल बदलने का सिलसिला है वो लगभग चल रहा है। असीम अरुण की बात करी जाए तो कम-, कमिश्नर थे, इसके पहले, अ, क-, पुलिस कमिश्नर कानपुर थे और, अ, जिस दिन आचार संहिता का ऐलान हुआ उत्तर प्रदेश में, उसी दिन असीम अरुण ने एकाएक अपना फैसला किया कि वो, अ, राजनीति में आना चाहते हैं और उन्होंने तुरंत अपना वीआरएस के लिए एप्लीकेशन दे दिया कि मैं वीआरएस लेकर के बीजेपी ज्वाइन करूंगा। असीम अरुण का कहना है कि महज सात दिनों के अंदर ये तय किया मैंने कि मुझे राजनीति में जाना चाहिए और मुझे बीजेपी ज्वाइन करनी चाहिए। तो पहली चीज़ तो ये कि असीम अरुण ने सात दिन के अंदर इसका फैसला ले लिया, तो जब वो नौकरी कर रहे थे तब भी कहीं ना कहीं बीजेपी को लेकर काफ़ी, अ, सॉफ्ट कॉर्नर उनके दिन में होगा, ऐसा विपक्षी नेताओं का, ऐसा, अ, जनता का कहना है। दूसरी चीज़, बीजेपी कितनी मजबूत होगी, तो असीम अरुण एक अच्छे अधिकारी कहे जाते रहे हैं, पुलिस कमिश्नर थे कानपुर के, एडीजी लेवल के अधिकारी रहे हैं। उसके बाद इन्होंने वीआरएस लिया और उसके बाद असीम अरुण आज बीजेपी में शामिल हो गए। इसके पहले इनके पिता भी आ, वो आ, वो भी आईपीएस रह चुके हैं, श्री राम अरुण डीजीपी उत्तर प्रदेश के थे वो। तो इस तरह के जो अधिकारी जब किसी राजनीतिक दल को जुड़ते हैं, राजनीतिक दल में जाते हैं, तो कहीं ना कहीं उनको ये उम्मीद रहती है कि जिस तरह से उनका आधिकारिक काल कार्यकाल बीता है उसी तरह से राजनीतिक कार्यकाल भी बीतेगा। आ, दूसरी चीज आप देख सकती हैं, बीते दिनों कई सारे उदाहरण रहे हैं, चाहे हम बृजलाल की बात करें, वो भी डीजीपी रहे हैं बसपा शासनकाल में, मायावती के बहुत ही चहेते और करीबी अधिकारी रहे हैं, लेकिन समाजवादी पार्टी से उनकी नहीं बनी थी और बीते दिनों उन्होंने बीजेपी ज्वाइन करके इस समय वो राज्यसभा के सांसद हैं बीजेपी के लखनऊ से। और उसके अलावा असीम अरुण भी जब कल बीजेपी कार्यालय पहुंचे हुए थे तो उन्होंने सबसे पहले बृजलाल से मुलाकात की थी। बृजलाल ने उन्हें आशीर्वाद भी दिया था और उसके पहले भी दिया था। ऐसे में बीजेपी कितना मजबूत खुद को पा रही है ये तो कह पाना मुश्किल है, लेकिन हाँ असीम अरुण और कोई ऐसे अधिकारी जो हैं, क्योंकि ये कहा जरूर जा रहा है कि असीम अरुण जब बीजेपी में शामिल हुए हैं तो वो कहीं ना कहीं उनकी राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं जो हैं वो बहुत बड़ी हैं। अब देखना ये होगा कि क्या आने वाले दिनों में बीजेपी उन्हें कहीं से प्रत्याशी बनाती है, विधानसभा भेजने की तैयारी करती है या नहीं करती है, ये देखना अहम है।
नितिन, अपर्णा यादव के बीजेपी में शामिल होने की खबरें आ रही हैं, अगर ऐसा होता है तो क्या अखिलेश यादव के परिवार में सेंध मारी नहीं है ये?
देखिए, अभी इस खबर पर पुष्टि नहीं हुई है कि अखिलेश यादव की माफ कीजिएगा, अखिलेश यादव के छोटे भाई प्रतीक यादव की जो वाइफ हैं अपर्णा यादव या मुलायम परिवार की छोटी बहू अपर्णा यादव बीजेपी में शामिल हो रही हैं या नहीं हो रही। ये सिर्फ एक अटकलें हैं। हालांकि ये कहा जा रहा है कि कैंट सीट से अपर्णा यादव टिकट मांग रही हैं कि वो चुनाव लड़ना चाहती हैं। पिछली बार उन्होंने समाजवादी पार्टी से भी टिकट की मांग की थी। इसके पहले कुछ दिनों पहले भी वो लगातार कैंट सीट से समाजवादी पार्टी का प्रतिनिधित्व करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन बीते दिनों देखा गया है कि बीजेपी से उनकी जितनी करीबियां रही हैं, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से उनकी जितनी करीबियां रही हैं, उसके बाद ये अनुमान लगाया जाने लगा था कि इस बार कैंट सीट से वो प्रतिनिधित्व बीजेपी का करती हुई नजर आएंगी। हालांकि अभी तक उनकी बीजेपी में ज्वाइनिंग नहीं हुई है, लेकिन अगर बीजेपी वो ज्वाइन करती है तो सिर्फ एक ही शर्त पे करेंगी, उनको कैंट सीट से विधानसभा भेजा जाए, विधानसभा का प्रत्याशी चुना जाए बीजेपी की तरफ से। और अगर वहां से इनको प्रत्याशी चुना जाता है तो वहां पर भी कई सारी जो समस्याएं हैं वो बीजेपी के सामने खड़ी हो जाएंगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश के एक उत्तर प्रदेश से इलाहाबाद से सांसद है रीता बहुगुणा जोशी, कैंट सीट से वो विधायक पहले रह चुकी हैं और इस बार उसी कैंट सीट से वो अपने बेटे के लिए टिकट मांग रही हैं कि उनके बेटे को विधानसभा का टिकट दिया जाए बीजेपी की तरफ से। ये भी कहा जा रहा है कि रीता बहुगुणा जोशी के बेटे का टिकट कटेगा तो वो कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी भी जा सकती हैं, लेकिन सपा की तरफ से कह दिया गया है कि हम किसी को नहीं लेंगे। तो अगर ऐसे में अपर्णा यादव को पार्टी में शामिल कराकर अपर्णा यादव को टिकट दिया जाता है कैंट सीट से विधानसभा का, तो रीता बहुगुणा जोशी भी नाराज हो जाएंगी। इसके अलावा कई और वहां से प्रत्याशी हैं, जिसमें हम आपको बता दें तो लखनऊ की मेयर जो हैं संयुक्ता भाटिया, वो भी अपने परिवार के किसी एक सदस्य के लिए लगी हुई हैं कि उन्हें कैंट सीट से प्रत्याशी बनाया जाए। तो ये जो आपसी सामंजस्य बीजेपी में नहीं बैठ पा रहा है, उसी का कारण है कि आ, आ, कि जो आ, जो जो बाहर के जो विपक्षी नेता हैं वो लगातार बीजेपी के ऊपर सवाल खड़े कर रहे हैं कि उनके खुद के ही नेता जो हैं वो बीजेपी के खिलाफ हैं। आज की ही मैं आपको बताऊं, बात बताऊं तो राजधानी, देश की राजधानी दिल्ली में जेपी नड्डा के घर के बाहर कई सारे बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने, बीजेपी के नेताओं ने प्रदर्शन किया है और उनका ये आरोप है कि आ, कई सारे ऐसे जो उसमें नेता मौजूद थे उनका टिकट जो है इस बार काट दिया गया और इसी वजह से वो जेपी नड्डा जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष है बीजेपी के, उनके घर के बाहर प्रदर्शन करने पहुंचे हुए थे। तो आपसी कलह, आपसी जो सामंजस्य नहीं बैठ पा रहा है बीजेपी में, ये सबसे अहम है कि बीजेपी को पहले उस सामंजस्य को बैठाना पड़ेगा, उसके बाद ही किसी बाहर के नेता को, बाहर के व्यक्ति को पार्टी में ज्वाइन कराकर उसे टिकट के लिए सामंजस्य या टिकट के लिए आश्वासन देना पड़ेगा। अपर्णा यादव भी उन्हीं में से एक हैं। अब देखना ये होगा कि अपर्णा यादव को बीजेपी ज्वाइन कराती है और अगर ज्वाइन कराती है तो कैंट सीट से क्या उन्हें प्रत्याशी घोषित करती है या नहीं करती है, क्योंकि एक लंबे समय से कैंट सीट से कई सारे ऐसे प्रत्याशी हैं जो तैयारी कर रहे थे बीजेपी के और उनको उम्मीद थी कि इस बार उन्हें प्रत्याशी घोषित किया जाएगा। उसमें रीता बहुगुणा जोशी भी शामिल हो चुकी हैं, उसमें लखनऊ की मेयर भी शामिल हो गई हैं। तो देखना ये होगा कि बीजेपी की तरफ से किसे प्रत्याशी घोषित किया जाता है, लेकिन अपर्णा यादव के मामले पर अभी भी कुछ कह पाना बहुत आसान नहीं है।
लेकिन नितिन, अगर अपर्णा यादव को समाजवादी या बीजेपी टिकट देती तो कितनी मजबूत कैंडिडेट के रूप में अपर्णा यादव को देखा जा रहा है अभी तक?
देखिए, समाजवादी पार्टी की तरफ से तो अपर्णा यादव को प्रत्याशी नहीं घोषित किया जाएगा, ये पहले ही क्लियर किया जा चुका है। अपर्णा यादव समाजवादी पार्टी से अलग अलग सी हैं, वो नाराज भी हैं अपने परिवार में, वो परिवार के साथ कभी नहीं देखी जाती हैं। ऐसे में अपर्णा यादव को ये उम्मीद लग रही थी कि अगर चाचा शिवपाल यादव समाजवादी पार्टी के साथ नहीं आते तो हो सकता था कि प्रगतिशील से उन्हें टिकट मिल जाता कैंट सीट से और वहां से वो अपना प्रतिनिधित्व करती। लेकिन जब शिवपाल यादव भी समाजवादी पार्टी में ज्वाइन हो गए तो वहां का भी जो सपना था अपर्णा यादव का वो भी टूट गया है। उसके बाद अब उनके सामने एक ही ऑप्शन बचा हुआ है, वो है बीजेपी। बीजेपी उन्हें प्रत्याशी बनाती है तभी वो बीजेपी में ज्वाइन होंगी। अभी तक उन्हें किसी प्रकार का कोई ठीक ठाक आश्वासन जो है वो नहीं मिला है बीजेपी की तरफ से और इसी वजह से उनकी ज्वाइनिंग पर अभी भी जो तलवार है वो लटकी हुई है। अपर्णा यादव ये पूरा मन नहीं बना पा रही है कि वो ज्वाइन होंगी या नहीं होंगी। हालांकि एक दो दिन में ये क्लियर हो जाएगा अगर वो ज्वाइन हो रही है या नहीं हो रही है। लेकिन हाँ, सबसे अहम बात यह है कि शर्त यही है उनकी कि वो उन्हें प्रत्याशी कैंट सीट से बनाया जाए। अब फायदा कितना होगा ये भी सुन लीजिए, क्योंकि मुलायम सिंह खेमे से मुलायम सिंह परिवार की छोटी बहू है अपर्णा यादव। अगर अपर्णा यादव को जो लखनऊ कैंट की जनता या फिर लखनऊ या उत्तर प्रदेश की जनता जानती है तो वो सिर्फ इसलिए जानती है क्योंकि वो मुलायम सिंह यादव की छोटी बहू है। उनका अपना कोई ऐसा मजबूत वोट बैंक या अपना कोई मजबूत जनाधार नहीं है कि जनता उन्हें जाने, उन्हें वोट करे। मुलायम सिंह यादव के नाम पर उन्हें वोट दिया जा सकता था, लेकिन अगर वो पार्टी से हट करके विपक्षी पार्टी, क्योंकि इस समय समाजवादी पार्टी की सबसे प्रमुख टक्कर वाली पार्टी बीजेपी ही है। ऐसे में अगर वो सीट से खड़ी, उस पार्टी के प्रतिनिधित्व से खड़ी होती है तो कहीं ना कहीं जो समाजवादी पार्टी का या यादव समाज का जो वोटर है वो अपर्णा यादव के साथ नहीं जाएगा। बीजेपी का वोटर कितना उनके साथ जाता है ये देखना है हमें।
जी बहुत बहुत धन्यवाद नितिन। यूपी के हमीरपुर जनपद से इंसानियत को शर्मसार कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां गांव के ही युवक ने युवती से दुष्कर्म कर उसका अश्लील वीडियो बना लिया, जिसके बाद वीडियो वायरल करने की धमकी देकर देने पर मनमर्जी का दबाव बनाने लगा। बदनामी के डर से युवती ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। वहीं युवती के पिता ने कोतवाली में आरोपी के खिलाफ नामजद तहरीर दी है। पुलिस मामले की जांच पड़ताल कर रही है।
ये साहब, ये मेरी लड़की को यहाँ से उतारा है, कमरे में ले गए हैं।
बताना सही सही का है अब हम।
हमने कमरे में पाया है उसको। हमने पूछा है कि तेरे लड़का ने पूछा कि बउआ कौन है, तो भीतर अंदर है कोई? तो कहा कि यहाँ नहीं कोई। और देखें आओ पेशाब करने के बहाने। कहो है कि को है बउआ, तो कहते हैं हाँ। लड़का मोटे टटर लग के बैठ गया है। जहाँ बैठ गया है से निकालो है बिटिया का नहीं।
अच्छा क्या बिटिया ने क्या कर लिया है?
बिटिया ने फांसी लगा ली। परसों की बात है, का आज फांसी लगा ली।
वहीं इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ ब्रजेश ओझा जुड़ेंगे। ब्रजेश, क्या अभी तक गिरफ्तारी हो पाई है?
जी, जानकारी है कि अभी तक अभियुक्त की गिरफ्तारी नहीं हो सकी है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है और अभियुक्त की गिरफ्तारी के लिए लगातार पुलिस टीम की दबिश जारी है। जी,
इस तरह के कृत्यों से क्या वहां की पुलिस नाकाम नहीं दिख रही है?
आप परिजनों की तहरीर के मुताबिक पुलिस ने आनन फानन में ये मामला दर्ज किया था और दर्ज करने के बाद लड़की का मेडिकल करवाते हुए आरोपी युवक की गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीम की लगातार दबिश जारी है और पुलिस का दावा है कि जल्द ही आरोपी को गिरफ्तार किया जाएगा। जी,
हमीरपुर पुलिस में से किसी ने सामने आकर इस मुद्दे पे कोई बयान दिया या गिरफ्तारी की कोई बात कही कि कब तक गिरफ्तारी हो जाएगी?
अभी तक पुलिस की माने तो पुलिस ने इस मामले में कोई अपना बयान जारी नहीं किया है, लेकिन पुलिस से हमारी बात हुई है तो बात करने के बाद पुलिस का यही कहना है कि पुलिस की लगातार टीम दबिश दे रही है और अभियुक्त को जल्द ही गिरफ्तार किया जाएगा। जी।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
तो यह थी साढ़े चार बजे की चार बड़ी प्रमुख खबरें। ऐसी और खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।